नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा की ज्योति all classes पर। तो आज हमारी हिंदी साहित्य की ये दूसरी क्लास है। आज की क्लास में हम आदिकाल के जितने भी मुख्य पॉइंट्स हैं उनको कवर कर लेंगे, क्योंकि अगर हम HTET की एग्ज़ाम डेट की बात करें तो गिनती के दिन ही बचे हुए हैं। तो मेरी कोशिश रहेगी कि आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें करवा दूँ। आपने भी कोशिश करनी है कि साथ के साथ आपको याद कर लेना है, ठीक है। इसके अलावा मैं दूसरी बात आपको बार बार बोल रही हूँ कि आपके लिए एनसीईआरटी को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एनसीईआरटी से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर हम रचनाओं की बात करें या राइटर नेम की बात करें तो इंडेक्स से ही प्रश्न आ जाते हैं, ठीक है, उनको भी आपको देखना है। और इसके अलावा जो मान लो लेखक परिचय दिए हुए हैं, जिन जिन लेखकों की रचनाएं एनसीईआरटी की बुक्स में है सिक्स टू ट्वेल्व, ठीक है, उन्हीं रचनाओं को आपको प्रश्न के रूप में पूछ लिया जाएगा, तो वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आप पढ़ना चाहें तो आज मैंने एनसीईआरटी की पहली क्लास अपलोड की है, अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहा तो उसको रेगुलर कर लेंगे। तो बिना देरी के आज की क्लास हम शुरू कर लेते हैं। आज हम आदिकाल के बारे में पढ़ेंगे। हिंदी साहित्य का आदिकाल आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार संवत 1050 से लेके संवत 1350 तक जो इसका समय आदिकाल का माना जाता है, अर्थात महाराजा भोज के समय से लेकर हमीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जाता है। आदिकाल में धार्मिक दृष्टि से तीन संप्रदायों का विशेष प्रभाव परिलक्षित होता है, सिद्ध संप्रदाय, जैन संप्रदाय और नाथ संप्रदाय, ठीक है। तीन संप्रदाय कौन कौन से? सिद्ध संप्रदाय, जैन संप्रदाय और नाथ संप्रदाय। विक्रम की बारहवीं शताब्दी में बौद्ध सिद्धों की, जो सिद्ध थे वो बौद्ध धर्म से ही थे। बौद्ध धर्म दो शाखाओं में बंट गया था, महायान और वज्रयान। जो वज्रयान वाले बौद्ध थे वो ही सिद्ध के रूप में आगे चल के सामने आए, ठीक है। जो बौद्ध सिद्धों की प्रतिक्रिया स्वरूप, उन्हीं सिद्धों की प्रतिक्रिया के रूप में ही नाथ संप्रदाय का उदय हुआ था, ठीक है। जीवन को अधिक से अधिक संयम और सदाचार के अनुशासन में रखकर परम सत्ता का साक्षात्कार हृदय के भीतर किया जा सकता है, ये मानना था नाथ संप्रदाय का। नाथ संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे गोरखनाथ जी थे, ने इसी का प्रचार प्रसार किया कि वो वही ये कहते थे कि जीवन को अधिक से अधिक संयम और सदाचार के अनुसार अनुशासन में रखकर परम सत्ता का साक्षात्कार किया जा सकता है।
और जो नाथ पंथ था वो योग पर विशेष बल देता था। साथ में ही वर्ण व्यवस्था का विरोध किया नाथ संप्रदाय ने और बाहरी आडंबरों का खंडन किया, ठीक है। आगे है राहुल सांकृत्यायन ने सातवीं शताब्दी के कवि सरहपाद को हिंदी का पहला कवि माना है। वह चौरासी सिद्धों में से एक है, ठीक है। इस पंक्ति में आपको तीन चार प्रश्न देखने को मिलेंगे। राहुल सांकृत्यायन ने सातवीं शताब्दी के कवि सरहपाद, कवि कौन? सरहपाद, जिसको हिंदी का पहला कवि माना गया है। किसके द्वारा? राहुल सांकृत्यायन के द्वारा। उनकी शताब्दी कौन सी थी? सातवीं शताब्दी। और वो एक सिद्ध थे, जो कि जो सिद्धों की संख्या चौरासी है, चौरासी सिद्धों में से एक थे सरहपाद, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। आगे है डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने अपने ग्रंथ हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक ग्रंथ, ये ग्रंथ किसका, कौन सा ग्रंथ है, ये चीजें आपको अच्छे से याद रखनी है। तो हिंदी साहित्य का जो वैज्ञानिक इतिहास है, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास लिखने वाले हैं गणपति चंद्रगुप्त, ठीक है। में इसी ग्रंथ में गणपति चंद्रगुप्त ने शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया है। तो जो राहुल सांकृत्यायन थे उन्होंने तो सरहपाद को हिंदी का पहला कवि माना है और डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने हिंदी का पहला कवि माना है शालिभद्र सूरी को। <clears throat> उनकी रचना भरतेश्वर बाहुबली रास को वे हिंदी की प्रथम रचना मानते हैं और उसी शालिभद्र सूरी की ही रचना है भरतेश्वर बाहुबली, उसी को डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त हिंदी की पहली रचना मानते हैं, जिसकी रचना हुई थी ग्यारह सौ चौरासी में, ठीक है। आगे है जो सरहपाद हिंदी के पहले कवि माने जाते हैं, लेकिन उनकी कोई रचना उपलब्ध नहीं है। महापंडित राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी काव्यधारा में काव्यधारा में सरहपाद की कुछ मुक्तक रचनाओं को स्थान दिया है। यदि एक ग्रंथ के रूप में हिंदी की पहली कृति का निर्धारण करना हो तो वह जैन आचार्य देवसेन कृत श्रावकाचार है। कौन सी कृति को हिंदी की पहली कृति माना जाता है? श्रावकाचार को। किसके द्वारा रचित है? जैन आचार्य देवसेन के द्वारा, ठीक है। तो इस ग्रंथ की रचना कब हुई? नौ सौ तैंतीस ईस्वी में, ठीक है। इतनी चीजें आपको नोट कर लेनी है। आदिकालीन रासो साहित्य, अब रासो साहित्य है, इसका काफी महत्व है, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। आदिकाल में रचित साहित्य में रासो काव्य ग्रंथों का महत्वपूर्ण स्थान है। रासो शब्द की व्युत्पत्ति, रासो शब्द की व्युत्पत्ति के संबंध में विद्वानों में मतभेद है। सबसे पहले फ्रांसीसी विद्वान गार्सा दा तासी ने रासो शब्द की व्युत्पत्ति के संबंध में विचार किया और इसे राजसूय शब्द से उत्पन्न माना है। विद्वान गार्सा दा तासी ने रासो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानी है? राजसूय शब्द से, ठीक है।
डॉक्टर नरोत्तम स्वामी ने रासो शब्द की व्युत्पत्ति राजस्थानी भाषा के रसिक शब्द से मानी है। ठीक है, नरोत्तम स्वामी ने किससे मानी है? रसिक शब्द से, जिसका अर्थ है कथा काव्य। उनके अनुसार रसिक से रासो का विकास इस क्रम में हुआ है, पहले रसिक, फिर रासो, फिर रासो। ठीक है, तो यहाँ तक आपने देख लिया। आगे देखते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो शब्द का संबंध रामायण से जोड़ दिया। रासो शब्द की व्युत्पत्ति के संबंध में जो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का मत है वो सबसे अधिक माना जाता है। उन्होंने संस्कृत के रासक शब्द से इसे उत्पन्न माना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने संस्कृत के शब्द रासक से इसे उत्पन्न माना है। उनके अनुसार रासक एक छंद भी है और काव्य का भेद भी है। ठीक है, अगर क्लास आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर करना और प्यारा सा कमेंट भी देते हुए जाना। ठीक है, इसके अलावा काव्य शास्त्र से प्रश्न पाँच चार आने हर हाल में आने ही आने हैं, तो उसके लिए आप प्ले लिस्ट चेक कर सकते हैं। उसमें से आपका काव्यशास्त्र कवर हो जाएगा। काव्य हेतु, काव्य प्रयोजनम, शब्द शक्तियाँ, ये चीज़ें मैंने करवा रखी हैं। एक काव्य दोष नहीं करवाएं, वो भी मैं आपको करवा दूंगी। तो उनके हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने रासक से मानी है, तो ये एक छंद है और काव्य का भेद भी है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का मत सबसे मान्य है। उनके अनुसार रासक, फिर रास, फिर रासा, फिर रासो, इस प्रकार से रासो शब्द की जो उत्पत्ति हुई इसका क्रम ये है। डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने मुनि शालीभद्र द्वारा रचित भरतेश्वर बाहुबली रास को हिंदी का प्रथम रास काव्य माना है। प्रथम रास काव्य माना पूछा जाए तो वही है मुनि शालीभद्र द्वारा रचित भरतेश्वर बाहुबली। ठीक है, अब कुछ रासो ग्रंथ हैं जिनसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, जैसे पृथ्वीराज रासो, ये तो हर बच्चे को याद होगा कि चंद्रवरदाई द्वारा लिखित है, ये तेरह सौ चौंतीस में इसकी रचना हुई है। आगे है वीसलदेव रासो, ये नरपति नालह ने बारह सौ बारह में लिखा है। परमाल रासो जगनिक द्वारा रचित है। खुमान रासो दलपति विजय द्वारा सत्रह सौ उनतीस में। विजयपाल रासो नल सिंह सोलहवीं शताब्दी। विजय कौन होता है? जो सिंह होता है। सिंह कौन होता है? शेर होता है। विजयपाल रासो नल सिंह, इस प्रकार से सिंह से विजय को जोड़ के आप याद रखना। हमीर रासो शाड़ंगधर ने तेरह सौ तिरपन में इसको लिखा है। ठीक है, इनको थोड़ा सा आपने याद करना है। आगे है जैन साहित्य। भरतेश्वर बाहुबली रास किसकी रचना है? शालिभद्र की, हमने तीन चार बार देख लिया, इसको मुझे पता है आप नहीं भूलोगे। फिर बुद्धि रास, ये भी शालिभद्र सूरी की है। पंच पांडव चरित्र रास, ये भी शालिभद्र सूरी की ही रचना है।
गौतम स्वामी रास उदयवंत की है, इसको आप अलग से याद रखना कि गौतम स्वामी रास रचना है, उदयवंत की रचना है, ठीक है। आगे कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, यहाँ से प्रश्न देखने को मिल जाते हैं, जैसे जयचंद्र प्रकाश भट्ट केदार की है, जय जयमयंक जस चंद्रिका मधुकर की है, ठीक है। विद्यापति पदावली, ये विद्यापति की, ये तो हर किसी को पता है। खुसरो के पहेलियाँ अमीर खुसरो की हैं। ढोला मारूरा दूहा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कुशल लाभ का है, ठीक है। इसको नाम आपको दो तीन बार पढ़ोगे तो याद हो जाएंगे। इसके अलावा जो चीज़ें ऐसे हैं आ, मतलब याद करने वाली, उसका आप स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं। फिर कुछ आदिकाल से महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको देख लेने। रासो शब्द की व्युत्पत्ति रासक से हुई, जो कि एक गेय छंद होता है, ठीक है। मतलब कि आपको रासो की उत्पत्ति रासक से ही मान के चलना है। पृथ्वीराज रासो वीर रस प्रधान ग्रंथ है। पृथ्वीराज रासो में जो ग्रंथ है वो वीर रस प्रधान ग्रंथ है, ठीक है। इसके बृहत संस्करण में 69 सर्ग हैं, ये पूछे जा सकते हैं। यह हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। वीसलदेव रासो में श्रृंगार रस है। जो वीसलदेव रासो ग्रंथ है उसमें श्रृंगार रस का प्रधानता है। विजयपाल रासो और हमीर रासो में अपभ्रंश की रचनाएं हैं। विजयपाल रासो और हमीर रासो, यहाँ पर रासो आएगा, अपभ्रंश की रचनाएं हैं, इनकी भाषा पूछी जा सकती है। तो अधिकतर रासो काव्य अप्रामाणित है, उनका कोई प्रमाण हमें निश्चित रूप से नहीं मिला है। तो ये थे हमारे आदिकाल से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी। तो मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट क्लास में। भाई आपके रिस्पांस पर डिपेंड करता है, जिस प्रकार का आप रिस्पांस दोगे उसी प्रकार से मैं रेगुलर आपको क्लास देती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।